हेलो फ्रेंड्स, बात करने वाले हैं बिहार के सातवें चरण के शिक्षक भर्ती को लेकर, जिसमें आप सभी लोगों को पता है कि एक लाख अठहत्तर हज़ार पदों पर जो है वो आपकी शिक्षक भर्ती की जाएगी, जिसका जो है वो आपके कल ही जो है वो सिलेबस जारी कर दिया गया। तो सिलेबस को लेकर हम यहाँ पर डिटेल में बात करने वाले हैं, क्योंकि सिलेबस को लेकर भी बहुत सालों का कन्फ्यूजन है। और एग्जाम पैटर्न के बारे में भी हम देखेंगे कि जो आपका एग्जाम का लेवल है वो आपका किस लेवल का रहेगा और कौन कौन सा मतलब जैसे पैटर्न होगा जिससे जो है वो आपके क्वेश्चन जो है वो आपके पूछे जाएंगे। बाकी यहाँ पर पासिंग नंबर को लेकर भी हम बात करेंगे कि चाहे आप जनरल कैटेगरी से हो या फिर ईबीसी हो या फिर ओबीसी हो या फिर एससी एसटी या फिर आप दिव्यांगता में आते हो या फिर जो है आप फीमेल हैं, तो आप कितने नंबर, चाहे आपका इंग्लिश और हिंदी वाला जो आपका पेपर वन हो या फिर आपका जो जीएस का सेकेंड पेपर हो, उसमें जो है आपको टोटल मतलब दोनों में जो है वो आपके कितने कितने नंबर लाने पड़ेंगे ताकि आप जो है वो सातवें चरण का शिक्षक भर्ती एग्जाम जो है आप क्वालिफाई कर जाएंगे। निगेटिव मार्किंग को लेकर भी जो है हम यहाँ पर बात करने वाले हैं कि कितना जो है वो आपका निगेटिव मार्किंग होगा। तो इन सभी चीज़ों के बारे में जो है हम इस वीडियो में डिटेल में जो है बात करने वाले हैं। तो थोड़ा सा धैर्य बनाए रखे, धैर्य बनाए रखिएगा और वीडियो जो है आप बिल्कुल स्किप मत करिएगा। और यदि आपको वीडियो अच्छा लगे तो right to education Sonbhadra platform को जो है सब्सक्राइब कर लीजिएगा। एजुकेशन से रिलेटेड जो है इस प्लेटफॉर्म पर जो है आपकी वीडियो जो है वो शेयर किए जाते हैं। यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर बता दिया गया कि सिलेबस जो है वो आपका जारी कर दिया गया, जो कि आज का ही न्यूज़ पेपर है। यहाँ पर आप देख सकते हैं चौदह पाँच दो हज़ार तेईस। और यहाँ पर जो सबसे ज़्यादा जो खास है यहाँ पर आगे देखेंगे कि सात दिनों में जो है आपकी वैकेंसी आ जाएगी। मतलब यहाँ पर क्या है कि आज है आपका संडे और संडे के बाद जो आपका मंडे से सैटरडे है, इसी के बीच में जो आपका नोटिफिकेशन है वो भी जो है वो आपको देखने को मिलेगा। तो कहीं ना कहीं जो आपका शिक्षक भर्ती का प्रक्रिया है वो जो है वो आपके काफ़ी ज़्यादा फास्ट हो गए हैं। तो इसलिए आप अपना पूरा ध्यान जो है पढ़ाई पर लगाए रहेगा। बाकी यहाँ पर हम बात करने वाले हैं सिलेबस को लेकर। तो देखिए यहाँ पर क्या है कि थोड़ा सा यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि ये जो आपका ऊपर वाला है, मतलब ऊपर वाला का मतलब ये जो आपके सौ नंबर के आपके जो अर्हता होंगे, मतलब सिर्फ और सिर्फ जो आपके क्वालिफाइंग होंगे वो जो है वो आपके सभी के लिए रहेंगे, मतलब प्राथमिक से लेकर उच्च माध्यमिक, मतलब कक्षा एक से लेकर बारहवीं तक के जो शिक्षक होंगे सबको जो है यहाँ पर जो आपकी भाषा अर्हता है इसका जो है आपको एग्जाम जो है वो देना पड़ेगा। जो कि ये दो पार्ट में डिवाइड होंगे, एक आपका पच्चीस नंबर का होगा और दूसरा जो है आपका पचहत्तर नंबर का। टोटल जो है वो दो घंटे का समय रहेगा और दोनों को मिलाएंगे तो पचहत्तर पच्चीस आपके सौ नंबर जो है वो आपके हो जाएंगे। जो कि यहाँ पर ध्यान रखना है कि जो आपका पच्चीस नंबर का होगा वो आपका इंग्लिश होगा, मतलब अंग्रेजी होगा। और इंग्लिश जो है वो आपका कंपलसरी है, मतलब सबको यहाँ पर इंग्लिश देना है। इसमें जो है वो आपको छांटना वगैरह नहीं है, ऑप्शन आपको नहीं मिलेगा, सिर्फ और सिर्फ आपको इंग्लिश ही जो है वो आपको देखने को मिलेगा। और दूसरा जो आपका पचहत्तर नंबर का है उसमें जो है वो आपके तीन विषय रहेंगे, जिसमें आपको किसी एक सब्जेक्ट को जो है वो सिलेक्ट करना है, चाहे आप हिंदी सेलेक्ट करें या फिर उर्दू या फिर जो है वो आपको बांग्ला। और दोनों को आप मिलाएंगे तो दोनों को जो है वो आपका सौ नंबर हो जाएगा, जिसमें जो है वो आपको तीस प्रतिशत, मतलब सौ नंबर में आप तीस प्रतिशत मतलब तीस नंबर आप लाते हैं तो आप जो है क्वालिफाई हो जाएंगे। यदि तीस नंबर से आपका कम है तो आप जो है वो सातवें चरण के शिक्षक भर्ती में फेल हो जाएंगे, भले ही आप सामान्य अध्ययन में जो है आप क्वालिफाई हो जाएं, उसके बाद भी जो है आप फेल हो जाएंगे। इसका मतलब यहाँ पर जिस तरीके से आपका सी सेट होता है, सी सेट का नंबर जो है वो आपके फाइनल मेरिट में तो ऐड नहीं होता है, लेकिन आप सी टेट सी सेट जो आपका यूपीएससी या फिर यूपीपीसीएस में जो सी सेट होता है उसमें आप यदि फेल हो जाते हैं तो आपका आगे का कॉपी जो है वो आपका चेक नहीं होता है। तो उसी तरीके से एकदम सी सेट की तरह है, आप इसमें क्वालिफाई नहीं होंगे तो आगे का प्रोसेस जो है उसमें आप नहीं जा पाएंगे, और इसमें आप क्वालिफाई होंगे तभी जो है आप आगे के जाएंगे, और इसका नंबर भी जो है वो आपका फाइनल मेरिट में जो है वो आपका ऐड नहीं किया जाएगा। यहाँ पर थोड़ा सा बहुत सारे लोगों का कन्फ्यूजन है तीस नंबर वाला क्योंकि यहाँ सब तीस प्रतिशत वाला, क्योंकि यहाँ सब बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो मतलब बोल रहे हो या फिर सोच रहे हो कि यहाँ पर जो आपका दो पार्ट में है, एक आपका पच्चीस नंबर का और एक आपका पचहत्तर नंबर का, तो इसमें बहुत सारे लोग बोले हैं कि इसमें जो है वो आपके तीस प्रतिशत नंबर और इसमें भी जो है वो आपके तीस प्रतिशत नंबर जो है वो लाना कंपलसरी है। तो ऐसा बिल्कुल नहीं है, क्योंकि जो आपका परसेंटेज निकाला जाता है वो आपका टोटल नंबर का जो है परसेंटेज निकाला जाता है। तो इन दोनों को मिलाकर जो है वो आपको तीस नंबर लाना है, मतलब जो आपका इंग्लिश होगा और दूसरे में जो आप भाषा सेलेक्ट करेंगे उसमें मतलब इन दोनों को मिलाकर सौ नंबर में से जो है वो आपको तीस नंबर, मतलब तीस प्रतिशत नंबर जो है आपको लाना अनिवार्य है। इस बात को जो है आपको ध्यान रखना है। और दूसरा यहाँ पर हम बात करने वाले हैं सामान्य अध्ययन को लेकर, जीएस को लेकर, तो ये आपका डेढ़ सौ नंबर का रहेगा, दो घंटे का समय रहेगा और टोटल जो है वो आपको डेढ़ सौ प्रश्न, मतलब डेढ़ सौ प्रश्न, दो घंटे का समय और डेढ़ सौ नंबर। थोड़ा सा यहाँ पर जीएस में जो है वो आपको फास्ट करना पड़ेगा, क्योंकि ऊपर आप देखेंगे जो आपका क्वालिफाइंग वाला था वो आपका सौ नंबर का था और डेढ़ सौ, अरे दो घंटे का समय जो है वो आपको मिला था। लेकिन इसमें क्या है कि इसमें आपको डेढ़ सौ क्वेश्चन में ही जो है वो आपको दो घंटे का समय मिला है, तो कहीं ना कहीं आपको जीएस जो है काफ़ी ज़्यादा रफ्तार में जो है वो करना पड़ेगा। फिर यहाँ पर आगे देखेंगे तो ये जो आपका है ये आपका प्राइमरी टीचर के लिए है, आगे आपका माध्यमिक टीचर के लिए, फिर उसके बाद जो है आपके उच्च माध्यमिक टीचर के लिए है। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो जो आपका सामान्य अध्ययन है इसमें क्या पूछा जाएगा, प्राथमिक गणित, फिर उसके बाद मानसिक क्षमता परीक्षण मतलब रीजनिंग, मैथ्स हो गया, रीजनिंग हो गया, फिर उसके बाद जो है आपका सामान्य जागरूकता। देखिए यहाँ पर सामान्य जागरूकता सिर्फ लिख दिया गया है तो बहुत सारे लोग सोचेंगे कि इसमें कौन कौन से टॉपिक होते हैं, तो कहीं ना कहीं ये जो सामान्य जागरूकता है, जनरल अवेयरनेस है, ये अपने में अपने आप में खुद ही एक जो है आपके समुद्र होता है, क्योंकि इसमें जो आपका सामान्य जागरूकता है इसमें जो है आपके इतिहास आ जाएंगे, पॉलिटी आ जाएंगे, इकोनॉमिक्स आ जाएंगे, जियोग्राफी आ जाएंगे, स्टेटिक जी के जो होता है वो आपका आ जाएगा, और सबसे ज़्यादा जो आपका खास होता है वो आपका करंट अफेयर्स। इसके अलावा भी जो आपका इन्वायरमेंट है और जो आपका एग्रीकल्चर है, वो सभी चीज़ें जो है वो आपके सामान्य जागरूकता में जो है वो आपके ऐड जो है वो आपके हो जाते हैं। तो इसलिए यहाँ पर सामान्य जागरूकता को जो है वो आपको ध्यान रखना है। सामान्य जागरूकता में जो है वो आपके ये जो टॉपिक हैं इससे भी और मतलब एक आध दो और टॉपिक जो है वो आपके आ जाते हैं, जो कि ये आपके टॉपिक जो है सबसे ज़्यादा मतलब सबसे ज़्यादा नंबर जो है वो आपको इन्हीं टॉपिक से जो है वो देखने को मिलेगा। फिर यहाँ पर हम आगे चलेंगे तो यहाँ पर सामान्य जागरूकता हो गया, फिर उसके बाद है आपका जनरल साइंस, जो कि जनरल साइंस में आपका फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो तीनों जो है वो आपका रहेगा, जो कि बायो का सबसे ज़्यादा वेटेज जो है वो आपका रहता है। आप सभी लोगों को पता है कि जहाँ भी फिजिक्स साइंस पूछा जाता है उसमें बायो जो है वो आपके ज़्यादा रहते हैं, तो फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो तीनों यहाँ पर रहेगा। फिर उसके बाद है आपका सामाजिक विज्ञान मतलब एसएसटी, फिर उसके बाद है आपका भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, फिर उसके बाद है आपका भूगोल, फिर उसके बाद है जो है वो आपका पर्यावरण शामिल है। और यहाँ पर क्या है कि ये आपका शामिल है, लेकिन यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि ये सभी चीज़ें जो है वो आपके बिहार से रिलेट करके होंगी, मतलब मैथ्स तो मैथ्स आपका बिहार से रिलेट करके तो नहीं होगा, रीजनिंग नहीं होगा, और सामान्य जागरूकता जो है वो आपका रिलेट करके होगा। जैसे रिलेट कैसे होगा, जैसे जो आपका हिस्ट्री हिस्ट्री है मतलब इतिहास है वो आपका बिहार से रिलेट करके रहेगा, जो आपके पॉलिटी है, जो आपके मतलब राजनीतिक विज्ञान है वो आपके बिहार से रिलेट करके रहेंगे, जो आपका इकोनॉमिक्स है वो भी जो है वो आपका बिहार से रिलेट करके जो है वो आपका रहेगा, जियोग्राफी जो है वो आपका इंटरनेशनल और इंडिया का और बिहार तीनों से जो है वो आपका रिलेट करेगा, और जो आपका स्टेटिक जो आपका स्टेटिक जीके होता है वो तो आपका बिहार से रिलेट करेगा ही। तो यहाँ पर जो है यहाँ पर इसको जो है वो आपको ध्यान रखना है। फिर उसके बाद हम यहाँ पर नीचे चलेंगे तो आपको यहाँ पर पैटर्न जो है वो देखने को मिलेगा। जैसे यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर साफ साफ बताया गया कि स्तर उम्मीदवार हेतु निर्धारित न्यूनतम अर्हता के आलोक में होगा। मतलब यहाँ पर क्या है कि जो आपका मिनिमम क्वालिफिकेशन है उस हिसाब से जो है आपका एग्जाम का लेवल जो है आपको देखने को मिलेगा। मतलब जो आपका यहाँ पर हम मैथ्स मैथ्स बोल रहे हैं या फिर रीजनिंग या फिर सामान्य जागरूकता जीएस वगैरह जो कुछ भी है आपका मैट्रिक और जो आपका इंटरमीडिएट मतलब प्लस टू लेवल का जो है वो आपका यहाँ पर रहेगा। तो इस बात को जो है वो आपको ध्यान रखना है। सीटेट की तरह ऐसा मत करिएगा कि प्राइमरी का पेपर है तो सिर्फ आपका लेवल जो है प्राइमरी का ही रहेगा, आपका लेवल जो है काफ़ी ज़्यादा हाई रहेगा। यहाँ पर भी जो है आप देख सकते हैं जो आपका मिनिमम क्वालिफिकेशन रहेगा उस लेवल का जो है आपका पेपर और जो आपका पाठ्यक्रम है वो आपका रहेगा। और जो कि बीपीएससी के चेयरमैन जो है अतुल प्रसाद जी, वो ऑलरेडी जो है वो आपके ट्वीट करके बता दिए हैं कि आपका सिलेबस भले ही वही रहे लेकिन आपका पेपर का लेवल जो है वो आपका हाई रहेगा। फिर उसी तरीके से माध्यमिक का है तो आप इसे पढ़ लीजिएगा, क्योंकि हम यहाँ पर सिर्फ एक मतलब बताए थे, ज़्यादा बताएंगे तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा टाइम जो है वो लग जाएगा। तो इसको हम टेलीग्राम पर शेयर कर दिए हैं, तो कमेंट बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक रहेगा, तो वहाँ से जाकर जो है आप पढ़ सकते हैं। फिर आगे यहाँ पर चलेंगे निगेटिव मार्किंग को लेकर, तो यहाँ पर देखिए क्या है कि आपका बहुविकल्पी रहेगा, मतलब सभी आपके ऑब्जेक्टिव टाइप में रहेंगे, प्रश्न रहेगा और उसका चार जो है विकल्प रहेंगे। और यहाँ पर साफ साफ बताया गया कि प्रत्येक गलत उत्तर के लिए जो है अब आपके अंक की कटौती की जाएगी। लेकिन यहाँ पर देखेंगे तो अंक की कटौती की जाएगी, कितना अंक की कटौती की जाएगी यहाँ पर कहीं पर भी जो है आपके मेंशन नहीं किए गए। तो ध्यान रखना है कि वन थर्ड रहेगा, मतलब तीन आप गलत करते हैं तो मतलब तीन क्वेश्चन आप गलत करते हैं तो जो आपका एक क्वेश्चन सही होगा उसका नंबर कटेगा। मतलब यदि आप तीन गलत किए तो आपका तीन तो गलत हो ही गया, लेकिन जो आपका एक सही रहेगा उसमें से भी जो है आपका नंबर जो है वो कट जाएगा। तो यहाँ पर आपका अभी तक कन्फर्म नहीं है, हो सकता है कि जब नोटिफिकेशन आए, जब इसका मतलब वैकेंसी के लिए फॉर्म भरा जाए तो हो सकता है कि उससे उसके साथ जो है वो आपका मेंशन किया रहे। लेकिन यहाँ पर निगेटिव मार्किंग दे दिया गया है, तो ध्यान रखना है कि आपको निगेटिव मार्किंग जो है वो रहेगा, तो आपको अच्छे से जो है मतलब आंसर जो है वो आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा। और यहाँ पर एक थर्ड इसलिए हम बोलें क्योंकि बीपीएससी में जो है आपके वन थर्ड होते हैं और बीपीएससी आपका एग्जाम कंडक्ट करा रही है, तो इसलिए यहाँ पर वन थर्ड जो है बोला जा रहा है। बाकी वन फोर्थ भी वो हो, जो है आपके हो सकता है नोटिफिकेशन आने के बाद ही आपका कंफर्म होगा, लेकिन यहाँ पर वन थर्ड जो है वो आपके मैक्सिमम चांस है कि वन थर्ड ही जो है वो आपको देखने को मिले। तो यहाँ पर जो है इसको ध्यान रखना है। फिर उसके बाद जो आपका क्वालिफाइंग नंबर है यहाँ पर आप, आप जो है वो आ जाते हैं। ऊपर तो हमने बता दिया कि जो आपके डेढ़ सौ नंबर का पेपर होगा जिसमें आपकी इंग्लिश कंपलसरी रहेगा पच्चीस नंबर का, और पचहत्तर नंबर में जो है वो आपको तीन सब्जेक्ट सेलेक्ट करना पड़ेगा, चाहे आप हिंदी सेलेक्ट करते हैं या फिर आप उर्दू या फिर जो है आप बांग्ला, किसी एक में सेलेक्ट करते हैं तो सौ में से जो है वो आपको तीस परसेंट मतलब तीस नंबर आप लाते हैं तो क्वालिफाई जो है माने जाएंगे। और वो जो आपका तीस नंबर है सभी कैटेगरी के लिए, ऐसा नहीं है कि आप उसमें रिजर्वेशन आप बांटेंगे, सभी कैटेगरी के लिए जो है वो आपको तीस नंबर लाना कंपलसरी है। लेकिन यहाँ पर आप देखेंगे तो ये जो आपका क्वालिफाइंग है ये आपका डेढ़ सौ नंबर वाला है और यही जो है वो आपका फाइनल मेरिट जो है बनेगा, इसी के बेस पर जो है वो आपका सिलेक्शन होगा। तो इसमें आप ध्यान रखिएगा कि जो जनरल कैटेगरी के व्यक्ति हैं उनको जो है वो चालीस परसेंट और जनरल कैटेगरी के जो व्यक्ति हैं उनको चालीस परसेंट मतलब डेढ़ सौ में चालीस नंबर लाते हैं तो जो है क्वालिफाई हो जाएंगे। चालीस नंबर का मतलब वो साठ नंबर लाते हैं डेढ़ सौ में से, तो सातवें चरण का जो शिक्षक भर्ती है वो एग्जाम वो जो है क्वालिफाई हो जाएंगे। फिर उसके बाद जो पिछड़ा वर्ग के व्यक्ति हैं वो जो है साढ़े छत्तीस नंबर। फिर जो अत्यंत पिछड़ा वर्ग के व्यक्ति हैं वो चौंतीस नंबर, चौंतीस परसेंट नंबर नहीं, चौंतीस परसेंट आप डेढ़ सौ में से जो है चौंतीस परसेंट निकाल लीजिएगा आपका कितना नंबर होता है। फिर उसी तरीके से जो एस सी एस टी मतलब अनुसूचित जाति और जनजाति के व्यक्ति हैं और जो यहाँ पर फीमेल हैं, ध्यान रखना है कि फीमेल जो है वो सभी कैटेगरी के, चाहे वो जनरल कैटेगरी के हों या फिर ई डब्ल्यू एस हों या फिर ओ बी सी हों या फिर ई बी सी हों या फिर एस सी हों या फिर एस टी हों, सभी कैटेगरी के फीमेल के लिए और जो दिव्यांगता श्रेणी के व्यक्ति दिव्यांगता कैटेगरी में आते हैं उनको जो है यहाँ पर बत्तीस परसेंट बत्तीस प्रतिशत जो है वो यहाँ पर उनका मिनिमम क्वालिफाइंग जो है नंबर, क्वालिफाइंग मार्क्स जो है यहाँ पर रखा गया है। तभी जो है यदि इनसे कम लाते हैं तो वो जो है परीक्षा से मतलब क्वालिफाई, आप क्वालिफाई जो है वो नहीं कर पाएंगे। तो बत्तीस परसेंट का मतलब अड़तालीस नंबर, मतलब जो भी एस सी एस टी हो, चाहे मेल हो या फिर फीमेल हो, और यहाँ पर फीमेल, फीमेल में सभी कैटेगरी की और जो आपके निःशक्तता से ग्रस्त हैं, दिव्यांग श्रेणी के अंतर्गत आते हैं, वो यदि डेढ़ सौ में से अड़तालीस नंबर लाते हैं तो वो जो है बिहार का सातवें चरण का शिक्षक भर्ती एग्जाम जो है, जो आपका डेढ़ सौ नंबर वाला है, ये जो है वो एग्जाम क्वालिफाई कर जाएंगे। और ओबीसी चौवन, ओबीसी के लिए यहाँ पर कितना दिया गया था, साढ़े छत्तीस, मतलब वो चौवन दशमलव सात पाँच इतना नंबर लाते हैं डेढ़ सौ में से, वो जो है एग्जाम क्वालिफाई हो जाएंगे। तो इसको जो है वो आपको ध्यान रखना है, कहीं ना कहीं फीमेल के लिए थोड़ा सा यहाँ पर गुड न्यूज़ है। और जो यहाँ पर ये भी ध्यान रखिएगा कि जो ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के जो मेल हैं, क्योंकि फीमेल के लिए तो बत्तीस परसेंट रखा गया है सभी फीमेल के लिए, लेकिन जो ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के मेल हैं उनको यहाँ पर रिजर्वेशन के बारे में जो है कुछ भी मेंशन नहीं किया गया है। इसका मतलब साफ है कि वो जो है वो जनरल कैटेगरी में शामिल जो है होंगे, मतलब उनको भी जो है चालीस पर, चालीस परसेंट जो है वो यहाँ पर नंबर जो है वो आपको भी लाना पड़ेगा। फिर उसके बाद हम यहाँ पर आगे चलेंगे तो यहाँ पर, यहाँ पर आप सिलेबस देखेंगे तो ये जो आपका हेड मास्टर वाला था बिहार का, वो यहाँ पर सिलेबस जो है वो आपका दिया गया है। तो इसको आप थोड़ा सा ध्यान रखेंगे तो इससे जो है वो आप काफ़ी ज़्यादा अच्छे तरीके से जो है वो समझ जाएंगे, क्योंकि इसमें जो है वो आपका डिटेल में जो है वो आपका दिया गया है। क्योंकि जो आपका जो अभी अभी कल का सिलेबस जारी किया गया है वो सिलेबस और ये जो आपका हेड मास्टर वाला सौ नंबर का सिलेबस है, इसको आप देखेंगे तो सेम सिलेबस है, बस यही है कि ये सौ नंबर का है और आपका जो सिलेबस है वो आपका डेढ़ सौ नंबर का है, जो कि पहले भी आपका बोला जा रहा था कि जो हेड मास्टर वाला सिलेबस है वही सिलेबस जो है वो आपका सेम रहेगा। तो यहाँ से आपको फ़ायदा ये है कि इसमें जो है वो आपके डिटेल में जो है बात की गई। जैसे यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर बताया गया कि राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय महत्व के जो घटनाएँ होंगे बिहार से संबंधित पूछे जाएंगे। फिर उसी तरीके से आप देखेंगे तो जो भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में जो बिहार की क्या भूमिका थी उसके बारे में, और जो आपका बिहार का आंदोलन था उसमें बिहार का क्या योगदान था उसके बारे में, और फिर यहाँ पर भूगोल देखेंगे तो भूगोल विषय में भारत तथा बिहार के भूगोल पर जो है वो आपका विशेष जोर जो है, विशेष ध्यान जो है वो आपका दिया जाएगा। फिर उसी तरीके से देखेंगे कृषि वगैरह के बारे में जो है वो आपका बताया गया है। फिर उसी तरीके से जो आपकी भारतीय संविधान है, देश की राजनीतिक प्रणाली, पंचायती राज और विकास योजना में जो आपके शामिल है उससे संबंधित आपके प्रश्न रहेंगे। और जो आपका इकोनॉमिक्स है, भारतीय अर्थव्यवस्था है, उसमें बिहार अर्थव्यवस्था और बिहार की अर्थव्यवस्था पे जो है वो आपकी जांच की जाएगी। मतलब जो आपका इकोनॉमिक्स होगा उसमें जो है वो आपका बिहार से रिलेट करके जो है वो आपका रहेगा। तो इसको आप थोड़ा सा देखेंगे तो आपको थोड़ा सा यहाँ पर मतलब सही लगेगा, क्योंकि हर एक चीज़ जो है वो आपका बिहार से रिलेट करके जो है वो आपका पूछा जाएगा। तो इसलिए आपको ध्यान रखना है, आप जनरल मत जनरल मत पढ़ लीजिएगा कि हम भारत से और इंटरनेशनल पढ़ लेते हैं और बिहार से रिलेट करके जो है वो आप नहीं पढ़ते हैं, तो आप बहुत गलती करें और कहीं ना कहीं आपका नंबर जो है बहुत ज़्यादा कम आएगा। तो जो कुछ भी आप पढ़िएगा, चाहे आप इतिहास, भूगोल, नागरिक शास्त्र, कुछ भी एक्स वाई जेड पढ़ रहे हैं, उसको जो है आप बिहार से रिलेट करके जो है वह पढ़िएगा।
तो इसलिए यहाँ पर ध्यान रखिएगा। और जो कि बीपीएससी के चेयरमैन सिलेबस आने से पहले जो है हिंट दे दिए थे और यहाँ पर इन्होंने जो है वो साफ साफ लिखा था कि इसका तात्पर्य यह है कि शिक्षक भर्ती परीक्षा का पाठ्यक्रम यदि वही रहता है जो पाठ्यक्रम उनके विद्यार्थियों का है, अर्थात जो विद्यार्थियों को पढ़ाते हैं या पढ़ाएंगे, फिर भी परीक्षा का स्तर जो है विद्यार्थी की कक्षा से उच्चतर कक्षा का स्तर का होगा। मतलब जो आपका एग्जाम का पैटर्न होगा, जो आपका लेवल होगा, वो आपका उच्चतर कक्षा के स्तर का जो है वो आपका होगा। और यहाँ पर निगेटिव मार्किंग के लिए तो पहले ही उन्होंने हिंट हिंट जो है वो दे दिया था कि सरल भाषा में इसका तात्पर्य है कि तुक्केबाजी पर अंकुश लगेगा। तुक्केबाजी का मतलब कि भगवान के भरोसे कि आपने सही कर दिया, यदि सही हुआ तो ठीक है और बाकी गलती है तो गलती है तो उसी का नंबर कटेगा, क्योंकि निगेटिव मार्किंग आपका नहीं है। तो इस पर रोक लगाने को लेकर इन्होंने पहले ही हिंट दे दिया था। तो हमने पहले वीडियो बनाया था, उसमें हमने बताया था कि आपका निगेटिव मार्किंग जो है वो आपका होगा। तो आई होप आप समझ गए होंगे कि किस लेवल का आपका रहेगा, क्या सिलेबस है और कितने आपके क्वालिफाइंग नंबर हैं और जो आपका रिजर्वेशन का प्रोसेस है उसमें जो है वो आपके कितने कितने नंबर जो है वो आपके डिवाइड होंगे। तो यही सब अपडेट है, बाकी आप तैयारी पूरा ध्यान से लगा दीजिए। देखिए यहाँ पर एक बात और ध्यान रखिएगा कि जो आपका प्रिपरेशन है, आप सेल्फ स्टडी ही तैयारी करेंगे तो आप बहुत अच्छा खासा जो है वो तैयारी कर सकते हैं। किसी का भी एक्स वाई जेड, भले ही किसी का दो सौ रुपये का बैच हो या फिर पाँच सौ रुपये का बैच हो या फिर एक हज़ार रुपये का बैच हो, आप उन उनसे क्लास करेंगे, भले ही वो दिन भर आपके पाँच पाँच छः छः घंटे क्लास करा रहे हैं, लेकिन फिर भी आप मैनेज नहीं कर पाएंगे, क्योंकि यूट्यूब का क्लास हो या फिर आपके जो क्लासेस होते हैं उसमें बहुत ज़्यादा समय जो है वो आपका लग जाएगा। तो इसलिए आप बुक से पढ़िए, आपका नोट्स हो नोट्स से पढ़िए, और किताब जो है वो आप नहीं लिए तो किताब जो है मतलब बुक जो है आप परचेज कर लीजिए कहीं से भी, आप अपने नज़दीकी मार्केट से कहीं से भी। लेकिन इतना ध्यान रखिए कि आप सेल्फ स्टडी पर जो है पूरा फोकस करिए और आप जितना अधिक से अधिक हो आप बुक से जो है वो पढ़ाई करिए। बाकी बहुत सारे यूट्यूब टीचर के मैराथन क्लास होते हैं, तो आप उसको सर्च करके जो है आप यूट्यूब पर पढ़िए। किसी भी एक्स वाई जेड किसी भी टीचर का मतलब कंप्लीट आता है, जैसे आपको इतिहास पढ़ना है या फिर जो आपके पॉलिटी है कोई टॉपिक है, संविधान को लेकर है, आंदोलन को लेकर है, वो आप सर्च करेंगे, उसका कंप्लीट जो है वो आपकी एक घंटे डेढ़ घंटे का मिलेगा। तो आप उसको स्पीड बढ़ाकर जो है आप इस तरीके से पढ़िए, आप अभी भी जो है वो कवर कर सकते हैं, क्योंकि जो आपका एग्जाम है वो आपका बोला गया है कि जुलाई लास्ट में, जुलाई लास्ट में आपका एग्जाम कंडक्ट करा लिया जाएगा। मान लीजिए जुलाई लास्ट में भी नहीं होता है तो अगस्त का जो फर्स्ट वीक होगा उसमें जो है वो आपके एग्जाम कंडक्ट करा लिए जाएंगे। तो इसलिए बहुत अच्छे तरीके से, बहुत रफ्तार से जो है जो बीपीएससी के चेयरमैन हैं अतुल प्रसाद जी, उनके तरफ से आपके काम जो है किए जा रहे हैं। तो इसलिए जिस तरीके से रफ्तार से बीपीएससी अपना काम कर रही है तो उससे अधिक रफ्तार से जो है आप अपनी पढ़ाई जो है वो करिए, तब आप जो है बीपीएससी से मतलब बीपीएससी से पहले जो है आप बीपीएससी ऑफिस में जो है पहुंच जाएंगे। तो इसलिए इन सभी चीज़ों को जो है आपको ध्यान रखना है। आई होप आप समझ गए होंगे कि यहाँ पर क्या मैटर है और किस तरीके से आपका क्या होगा। देखिए यहाँ पर थोड़ा सा यहाँ पर हमने भूल गया, यहाँ पर ध्यान ये रखना है कि जो आपका यहाँ पर जो आपका हिंदी वाला है और इंग्लिश वाला है, तो आप इसमें सोचेंगे कि इसमें टॉपिक कौन सा पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर साफ साफ बोल दिया गया है कि इंग्लिश जो है वो आपके पच्चीस नंबर के रहेंगे और सेकंड में जो है मैक्सिमम लोग हिंदी लेंगे, पचहत्तर नंबर के हिंदी रहेंगे। तो हम पढ़ेंगे क्या? तो देखिए इसमें से आपको क्या पढ़ना है कि आपको जो है व्याकरण पढ़ना है, चाहे आपका इंग्लिश का हो या फिर हिंदी का हो, आपको जो है व्याकरण पढ़ना है। और व्याकरण में आपको पता है कि आपके व्याकरण में कौन कौन से टॉपिक जो है वो आपको रहते हैं, तो इसलिए यहाँ पर ध्यान रखिएगा। और बाकी हमने यहाँ पर बता ही दिया कि आपके कौन से लेवल के रहेंगे, आपके प्लस टू लेवल तक के जो है वो रहेंगे, तो उसी हिसाब से जो है आप तैयारी करिए। यही अपडेट है, बाकी इसको लेकर हम अलग अलग वीडियो भी जो है बनाएंगे जो आपके लिए जो है वो हेल्पफुल दे। तो यही अपडेट, बाकी जो कोई भी अपडेट होगा हम शेयर कर देंगे। मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye, take care, all the best, thank you for listening, God bless you all, thank you.